नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS NETWORK TODAY, मैं Javed Ansari. Waste to energy Rewa की नगर निगम की बड़ी महत्वाकांक्षी योजना थी। इस योजना के पूरा होने के बाद जो सबसे बड़ा लक्ष्य था शहर को साफ सुथरा रखना। आप लोगों का साफ तौर से कहना है शहर में कचरा रहेगा ही नहीं, क्योंकि कचरा हमारा भोजन है और हम भोजन को इकट्ठा करेंगे वो चाहे जहां मिले। इसका सीधा सा अर्थ है शहर में कचरा एक भी नहीं। मैं उन बातों को आगे बढ़ाऊं उससे ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर नगर निगम के यही हमारे पास यहाँ पर चतुर्वेदी जी मौजूद हैं। ये क्या है, क्या है इसकी खासियत? एक अद्भुत चीज़ है, मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ। इसके बारे में हम सीधे उन्हीं के मुंह से सुनते हैं। सर ये बताइए पूरी चीज़ें हैं क्या?
जी भाई साहब, ये जो जहाँ पर खड़े हुए हैं ये ISWM site पहाड़िया में रीवा में खड़े हुए हैं। ये जो आप देख रहे हैं, जस्ट वाइट टाइप का पूरा एक ट्रेंच बना हुआ है, ये लाइन फिल है। लाइन फिल इसे कहेंगे जब हमारा ये वेस्ट एनर्जी प्लांट माने कंपोस्ट प्लांट जब शुरू हो जाएगा और कंपोस्ट प्लांट बनने के बाद जो इनर्ट बेस बचेगा, इनर्ट बेस मीन्स में कंकड़ पत्थर इस तरह के टुकड़े जो स्टोन टुकड़े बचते हैं, तो उसको हम ऐसे खुले में नहीं फेंक सकते, क्योंकि उस पत्थरों में भी जो है जब हम मैंने सार का आपके गार्बेज उठा के लाते हैं, उनमें मैंने गंदगी लिपटी रहती है। तो छटने के बाद इसको हम जब पूरा फिल्टर मीडिया बना हुआ है, बड़ी ये आपके 2.5 mm कितने थिकनेस की ये जो है थाईलैंड से लाई हुई, बाहर से इम्पोर्टेड चीज़ ये लगी। अब बेस बना वो मैंने पूरा फिल्टर मीडिया बनाने के बाद उस फिल्टर मीडिया के बॉटम में ये लगाया गया है और ऊपर फिल्टर मीडिया बनाया गया है, और फिल्टर मीडिया के बीच में अपने जो है ये 6-6 इंच के पाइप डाले गए हैं, जो ये वो मैंने परफोरेटेड पाइप है, मैंने उनमें छेदे हुए हैं, ताकि जो इसका लीचेट है, लीचेट बैठ के बाहर जाए और बाहर भी हमारा एक मैंने ट्रीटमेंट प्लांट रहेगा। ट्रीटमेंट प्लांट में वो पूरा लीचेट जो गंदगी जाएगी और वो उस गंदगी को ट्रीट में शुद्ध करने के बाद फिर उस पानी को बाहर फेंकेंगे।
मैं बीच में आपको रोकूंगा। जब ये योजना चालू हो रही थी मुझे याद है इसका काफ़ी विरोध हुआ था। लोगों का ये कहना था कि यहाँ पर चारों तरफ गंदगी हो जाएगी, कोस्टा की तरह का माहौल हो जाएगा। लेकिन जिस तरीके से आप बता रहे हैं, क्या ये माना जा सकता है कि यहाँ पर गंदगी नाम की कोई चीज़ नहीं, किसी भी तरीके का वेस्टेज नहीं होगा, चारों तरफ की आबादी बेहतर तरीके से रह सकेगी?
बिल्कुल डे टू डे का जो कचरा निकलेगा, जो वेस्ट जो गीला कचरा निकलेगा, वेट कचरा निकलेगा और ड्राई कचरा निकलेगा, इन सभी को सिग्रीगेटेड करके उसमें जो भी RDF निकलेगा, जो माने प्लांट के उपयोग के लायक होगा, जो प्लास्टिक वेस्ट है, वुड लकड़ी हो गया और थैले वगैरह हो गया, कपड़े वगैरह हो गया, तो इस तरह की पन्नी वगैरह हो गई, इसको हम तो माने एज ए बर्निंग उपयोग करेंगे। अन्य जो रिसाइकल मटेरियल उसको अन्य ढंग से यूज करेंगे। तो ये माना जा रहा है कि ये जो वेस्ट एनर्जी का वो है, भोजन है। तो मुझे तो ये ऐसा लग फील कर रहा हूँ, महसूस भी कर रहा हूँ कि जिस समय ये वेस्ट एनर्जी का में प्लांट हमारा स्टार्ट हो जाएगा तो कचरा तो इन्हें अभी अगल बगल के ज़िलों से परचेज करना पड़ेगा। मैंने सुना, जाना नहीं, सुना हूँ कि विदेशों में कचरा बाहर से लोग परचेज करते हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप,
तो मुझे भी लगता है कि जब जिस समय अभी तो मान रहे हैं कि प्रतिदिन 28 जो नगरीय निकाय हमारी रीवा, सतना और सीधी की, इनसे 340 से 360 मीट्रिक टन पर डे कचरा निकलेगा। तो ये कचरा कहाँ तक वेस्ट एनर्जी 6 मेगावाट जो बिजली बनने जा रही है उसके लिए पर्याप्त होगी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। हो सकता है कचरा हमको अलग से जिले से परचेज करने के लिए, ये जो हमारा जो आपके रैमकी है, जो कंसेशनायर है, वो अलग से कचरा परचेज करके लाए और शहर का जो कचरा है बीन बीन के उपयोग करेगा। कहाँ शहर जो है गंदगी मुक्त होगा, पॉलीथीन मुक्त होगा, ऐसा मान चले।
शहर पॉलीथीन मुक्त होगा, गंदगी मुक्त होगा। योजना अभी चालू नहीं हुई। कल विधिवत 26 जनवरी के यहाँ पर झंडारोहण के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री रीवा आ रहे हैं। 25 तारीख को इसका विधिवत उद्घाटन होगा। नगर निगम को अभी से एक बड़ी चिंता ये कि हमें कचरा कहाँ से मिलेगा। माना जा सकता है अगर ये चिंता उनकी जायज है और 100% सही है तो रीवा को ये कहा जा सकता है इस बार रीवा कचरा मुक्त हो जाएगा। रीवा के साथ साथ उन 28 नगरीय निकायों की भी मैं उसमें जोड़ देता हूं जहां से ये कचरा आ रहा है।
60 में बात करूँ, एक सेकंड और
जी, बीच में कुछ और भी कहना चाह रहे हैं चतुर्वेदी जी, अपनी बात पूरी करिए।
मैं बता रहा हूँ कि जो हमारा ये कंसेशनायर है, जो हमारा संविदाकार है, ये योजना PPP योजना पर आधारित है। 158.237 करोड़ की योजना है और PPP mode पे बनी हुई है। और इस योजना को कंसेशनायर द्वारा 21 वर्षों तक संधारण किया जाएगा। कोई आज की योजना नहीं, 21 साल तक खुद करेगा, रख रखाव, संधारण और मेंटेनेंस का वो खुद करेगा और खुद कचरा ढूंढे, खुद बिजली पैदा करेगा और डोर टू डोर कचरा जो कलेक्शन होगा उसका जो है पे जो है नगरीय निकाय करेंगे।
21 साल तक, 21 सालों तक कचरे की समस्या शहर को नहीं रहेगी। 21 साल बहुत होते हैं।
फिर बढ़ाएंगे आगे
उसके बाद उन स्थितियों को फिर से एक बार पूरी तरीके से एनालाइज करेंगे।
आकलन करने।
एनालिसिस के बाद जो भी निर्णय होगा वो 21 साल बाद होगा। ये फिलहाल अभी एक बड़ी बात है, जो काफ़ी बड़ी बात वो ये है कि नगर निगम को अभी से चिंता कचरा कहाँ से मिलेगा, कचरा कहाँ से मिलेगा। अगर ये चिंता जायज है तो मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि रीवा कचरा मुक्त हो गया।